नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Bhartiya currency पर, जहां दी जाती है पुराने नोट व सिक्कों की सही जानकारी। मैं हूं आपका दोस्त महेश प्रजापत। दोस्तों, आज इस video में बात करने वाले हैं एक रुपये के स्मारक सिक्कों की। ये है पार्ट थ्री। इस video से पहले एक रुपये के स्मारक सिक्कों पर पार्ट वन और पार्ट टू बना दी है, जिसमें हमने आपको बताया था एक रुपये के jawaharlal nehru के स्मारक सिक्के के बारे में, महात्मा गांधी जी के सिक्के के बारे में, 1985 के international year sorry youth year के सिक्के के बारे में और स्मॉल फार्मर के सिक्के के बारे में। दोस्तों, आज इस video में बात होगी तीन स्मारक सिक्कों के बारे में। दोस्तों, वैसे तो यूट्यूब पर एक रुपये के स्मारक सिक्कों की काफ़ी सारी video है, लेकिन वो पुरानी video है। इस video में आपको 2023 में इन सिक्कों की क्या प्राइस है वो बताने वाला हूँ, इसलिए जल्दी से video को लाइक कर दीजिए और video को पूरा देखें। हाथ जोड़कर आप सभी से विनती है। और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और साथ में बेल बटन को भी दबा दीजिए। अब बात करते हैं पाँच नंबर के स्मारक सिक्के की। इस सिक्के की थीम थी rainfeed farming. ये सिक्का 1988 में जारी किया गया था। वजन 6 ग्राम, साइज 26 एम एम, शेप सर्कुलर। अगर सिक्के की डिज़ाइन की बात करें तो सामने का जो भाग है ये, इसे ओवर्स भाग कहते हैं, आप देख सकते हैं। अगर बात करें सिक्के की रिवर्स साइड की, तो रिवर्स साइड में आपको एक महिला दिखाई गई है सिक्के में, जिसके हाथों में फूल दिखाए गए हैं, एक भैंस दिखाई गई है और ऊपर हिंदी में लिखा गया है वर्षा सिंचित खेती, ईयर दिखाया गया है 1988 और अंग्रेजी में लिखा गया है rainfed farming. ये सिक्के भारत के दो मिनटों में बने थे, बॉम्बे मिंट और कलकत्ता मिंट। अगर इन सिक्कों की रेयरिटी की बात करें तो दोनों ही सिक्के बॉम्बे मिंट और कलकत्ता मिंट के सिक्के सामान्य सिक्के हैं। अगर इन सिक्कों की कीमत की बात करें तो फाइन कंडीशन में इन सिक्कों की कीमत पाँच रुपये तक जाती है। वहीं यूएनसी कंडीशन का अगर सिक्का है तो इस सिक्के की कीमत पिचहत्तर रुपये से लेकर सौ रुपये के मध्य हो सकती है। अब बात करते हैं छः नंबर के एक स्मारक सिक्के की। इस सिक्के की थीम थी food and environment. ये सिक्का 1989 में जारी हुआ था। ये सिक्के पहले वाले सिक्के जैसा ही है, वजन, साइज और शेप में। इस सिक्के का जो ओवर्स भाग भी वैसा ही है पहले वाले सिक्के जैसा। अगर बात करें रिवर्स भाग की, तो इस सिक्के में रिवर्स भाग में आपको उगी हुई फसल दिखाई गई है, सूर्य दिखाया गया है और लेफ्ट साइड हिंदी में लिखा गया है खाद्य एवं पर्यावरण विश्व खाद्य दिवस और अंग्रेजी में लिखा गया है food and environment world food day. ये सिक्के भारत के तीन मिनटों में जारी हुए थे, बॉम्बे मिंट, हैदराबाद मिंट और नोएडा मिंट। इनमें बॉम्बे मिंट और हैदराबाद मिंट के सिक्के कॉमन है, वहीं नोएडा मिंट का सिक्का स्केर सिक्का है। अगर बात करें इन सिक्कों की कीमत की तो बॉम्बे मिंट और हैदराबाद मिंट के सिक्के की कीमत फाइन कंडीशन में पाँच रुपये है, वहीं यूएनसी कंडीशन का सिक्का है तो पिचहत्तर रुपये तक जाती है। अब बात करते हैं नोएडा मिंट के सिक्के की, जिसकी पहचान है ईयर के नीचे गोल्ड डॉट मिंट मार्क। इस सिक्के की कीमत फाइन कंडीशन में पचास रुपये, वहीं यूएनसी कंडीशन का सिक्का है तो इस सिक्के की कीमत तीन सौ रुपये तक जाती है। अब बात करते हैं सात नंबर के एक रुपये के स्मारक सिक्के की। ये सिक्का 1989 में जारी किया गया था। इस सिक्के की थीम थी jawaharlal nehru जन्मशती पर जारी किया गया था। इस सिक्के का जो मेटल, वजन, साइज, शेप वैसे ही है जैसे पहले वाले सिक्का जैसा। इस सिक्के का जो वर्ष भाग है भी लगभग वैसे ही है पहले वाले सिक्के जैसा। रिवर्स भाग की बात करें तो रिवर्स भाग में आपको बीच में jawaharlal nehru का चित्र दिखाया गया है, हिंदी में लिखा गया है jawaharlal nehru जन्मशती, वहीं अंग्रेजी में राइट साइड में लिखा गया है jawaharlal nehru सेंटेनरी और ईयर दिखाया गया है 1989। ये सिक्के भारत के चार मिनटों में बने थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा मिंट में। इन चारों में सबसे ज़्यादा और कीमती सिक्का है वो है नोएडा मिंट का, क्योंकि नोएडा मिंट का सिक्का एक रेयर सिक्का है। दोस्तों वैसे 2023 में ज़्यादातर सभी रेयर सिक्कों की कीमत दुगनी से तीन गुना हो गई है। बात करते हैं इस सिक्के की, नोएडा मिंट के सिक्के की, जो एक काफ़ी रेयर सिक्का है। इसकी पहचान है ईयर के नीचे आपको डॉट, गोल्ड डॉट दिखाई देगा, तो ये नोएडा मिंट का सिक्का है। और कीमत की बात करें तो फाइन कंडीशन में इस सिक्के की कीमत आठ सौ रुपये से लेकर वहीं यूएनसी कंडीशन का अगर सिक्का है तो तीन हज़ार रुपये तक जाती है। बिल्कुल नया सिक्का है तो कीमत तीन हज़ार रुपये तक जाती है। बाकी सभी तीनों मिंट के सिक्के बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद मिंट के तीनों सिक्कों की कीमत फाइन कंडीशन में पाँच रुपये से लेकर यूएनसी कंडीशन का सिक्का है तो पच्चीस रुपये तक जाती है।
दोस्तों, ये थे एक रुपये के स्मारक सिक्कों की जानकारी। अभी तक हमने कवर किए हैं सात सिक्के, आठ, नौ, दस नंबर तक के सिक्कों की अगली video में जानकारी दूंगा। उम्मीद है आज की video आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर आपके पास भी ऐसे सिक्के हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, मेरे कमेंट बॉक्स हमेशा खाली रहता है। आप इस video के बारे में, हमारे चैनल के बारे में आपकी जो राय है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर और सच सच बताना। आज के video में बस इतना ही। Video लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।